हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, फ्रेंड्स आपको अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Tammos Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी motichur ke laddu। बेसन ली हूँ मैं यहाँ पर टू फोर्टी एम एल के कप से दो कप, टू कप है बेसन। हम motichur ke laddu बनाएंगे बिना झारा के। बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी मैं आपको कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हम बेसन की गुठलियाँ थोड़ी सॉफ्ट कर लेते हैं। हाथ से कर लेती हूँ मैं पहले सॉफ्ट। हाथों से सॉफ्ट करेंगे तो ज़्यादा हमें दिक्कत नहीं होगी। हम आटे की स्लगी बनाएंगे और हम पानी डालेंगे थोड़ा-थोड़ा कर कर। एक साथ पानी डालेंगे तो काफ़ी गुठलियाँ होगी और फिर बहुत दिक्कत होगी हमें बनाने में बूंदी। पानी हम थोड़ा-थोड़ा कर कर ही डालेंगे, ध्यान रखिए एक साथ पानी बिल्कुल नहीं डालिएगा। हम पानी डालते रहेंगे और मिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारे आटे में कोई लम्स नहीं है, कोई गांठी नहीं है, कोई गुठलियाँ नहीं हैं। ये जो बचा पानी है ये भी डालूंगी और हमें पानी लगेगा। हमारा बैटर काफ़ी थिक है इसमें। और हम आधा कप पानी डालेंगे। हम इसकी स्लगी बनाने वाले हैं। जिस तरीके से हम स्लगी बनाते हैं उसी तरीके से इसका डो चाहिए हमें। ये थिक होगा तो बूंदी बराबर नहीं बनेगी। और हम बना रहे हैं motichur ke laddu। काफ़ी छोटी-छोटी बूंदी होती है motichur ke laddu में। अच्छे से मिला लेती हूँ, फिर लेते हैं हम पानी। आपने भी कभी motichur ke laddu घर पर बनाए होंगे, एक बार मेरे तरीके से बनाइए बिना झारा के। काफ़ी आसान तरीका है, आप इसे बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। अब मैं ली हूँ पानी वन फोर कप के मेजर से और आप देख सकते हैं हमारा स्लगी टाइप हो रहा है, एकदम पतला हो गया है हमारा बेसन। इसमें और थोड़ा सा मैं डाल दूँगी, पूरा वन फोर कप डाल देंगे। अभी कप में पानी बचा है, मैं वो भी पानी डाल दूँगी। और मैं ली हूँ यहाँ पर, मेरे पास पाइपिंग बैग है, केक सजाने वाला जो कोन आता है वो है मेरे पास, मैं इससे बना रही हूँ। अगर आपके पास ये कोन नहीं है, आप इसे नमक की थैली से बना सकते हैं, दूध की थैली से बना सकते हैं, कोई भी पैकेट लीजिए और उससे बना सकते हैं आप आसान तरीके से। और ये बचा पानी मैं डाली हूँ और एक बार अच्छे से मिला ले रही हूँ।
सिर्फ हमें एक बात का ध्यान रखना है, हम इसे उठाकर चेक करेंगे तो एकदम से पतला दिखना चाहिए। जितना पतला होगा उतनी ही बूंदी हमारी बारीक गिरेगी। अगर ये थोड़ा सा थिक होगा तो मोटी मोटी बूंदी गिरेगी। और कप में रखना है ये कोन, चाहे जो भी आप थैली यूज़ करो। और ये पाइपिंग बैग को मैं पहले ही कट कर कर रखी हूँ। आप काटोगे तो पहले थोड़ा सा बारीक काटिए और डालकर देखिए, अगर थोड़ा सा और बारीक लगेगा तो थोड़ा सा और कट कर सकते हैं। और इसे एकदम से ऐसा हिलाते रहिएगा, हाथ थोड़ा ऊपर रखिए। जब हम बूंदी डालते हैं तो स्टीम निकलती है और हाथ पे आती है, हाथ जलता है, इसलिए आप थोड़ा ऊपर कर कर डालिए। इसी तरीके से आप भी बनाओ। बूंदी तो काफ़ी बारीक होती है और सिर्फ ऐसे हिलाते रहना है हमें, अपने आप गिरता है, इसे दबाइएगा नहीं। अगर हम थोड़ा सा दबा कर डालते हैं तो बूंदी मोटी गिरती है, थोड़े से बूंदी के दाने मोटे मोटे निकलते हैं, इसलिए इसे आप दबाइएगा नहीं, सिर्फ हिलाते रहिए हाथ को, अपने आप बूंदी निकलती है। अगर आप इसे दबा कर डालोगे तो मोटे मोटे बूंद निकलेंगे, इसलिए आप दबाइएगा नहीं। हमारा बेसन स्लगी टाइप है, इसलिए हमें दबाने की ज़रूरत नहीं है, यह अपने आप निकलता है। सिर्फ हाथों को बचाइए, थोड़ा सा ऊपर से डालिए और खाली ऐसे आगे पीछे हाथ हिलाते रहिएगा, अपने आप निकलते हैं ये बूंद। आप देख रहे हैं ना कितना आसान है ये बूंदी बनाना। हम बिना झारा के, बिना तामझाम के बहुत आसान तरीके से बूंदी बना सकते हैं। और motichur ke laddu काफ़ी अच्छे बनते हैं, हमारे घर में भी बनाए हुए, जैसे हम बाहर से लाते हैं उससे भी अच्छे हमारे घर के लड्डूज बनेंगे। फ्रेंड्स, आपको अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करिए, अपने रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। इसे कलर चेंज होने तक के फ्राई नहीं करना है और ज़्यादा कच्चा भी नहीं निकालना है। ये अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगी तो हम इसे निकाल लेते हैं। ये बारीक बूंदी होती है, निकालने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए मैं ये वाला झारे का इस्तेमाल की हूँ। या फिर आपके पास चाय की छाननी होगी, प्लास्टिक वाली छाननी मत डालिएगा। मैं आपको बता दे रही हूँ, ये छाननी में जो छोटी छाननी आती है, हम जिसमें चाय छानते हैं, उस छाननी से भी आप बहुत आसान तरीके से ये बूंदी निकाल सकते हैं। और ये मैं सारी बूंदी निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स, आपको मैं सारी बूंदी बनाते हुए नहीं बता पाऊँगी, बहुत बड़ा वीडियो होगा, इसलिए मैं थोड़ी बनाकर बता देती हूँ। इसी तरीके से मैं बनाऊँगी, कौन से बनाऊँगी मैं नेक्स्ट टाइम आपको बताऊँगी दूध के पैकेट से, क्योंकि अभी मेरे पास दूध का पैकेट था नहीं, इसलिए मैं नहीं बनाई हूँ दूध के पैकेट से। दूध के पैकेट से भी इसी तरीके से बनाया जाता है, उसे कैसा बनाया जाता है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, इससे पहले मैं बेसन के लड्डू अपलोड की हूँ, मैं उसकी लिंक भी दे दूँगी ऊपर आई बटन में, उसे भी देखिए आप। वो लड्डू भी बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, उसे भी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और शक्कर ली हूँ मैं, एक ही कप शक्कर ली हूँ मैं, आप इसमें डेढ़ कप शक्कर डाल सकते हैं। मीठी होगी ज़्यादा, मेरी लाइट बूंदी थी, लाइट लड्डू थे मेरे, ज़्यादा मीठे लड्डू नहीं बनाई हूँ मैं। अगर आपको काफ़ी मीठे लड्डू चाहिए, ज़्यादा मीठे लड्डू चाहिए तो डेढ़ कप शक्कर डालिए।
और पानी डालेंगे हम इसमें एक और आधा कप। पानी हम डेढ़ कप डालेंगे, एक कप शक्कर के लिए। अगर डेढ़ कप शक्कर लोगे तो दो कप पानी डालिए। दो कप बेसन के लिए दो कप ही पानी का इस्तेमाल करिए। सॉफ्ट बूंदी पकेगी। और इसमें हम डाल रहे हैं फूड कलर। थोड़ा सा ज़्यादा डालती हूँ, ज़्यादा हल्का लग रहा था। शक्कर हमारी अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे बूंदी। शक्कर मेल्ट होने के बाद हम पकाएंगे एक मिनट, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। हमें एक तार की चाशनी नहीं चाहिए। हम बना रहे हैं motichur ke laddu. Motichur ke laddu में कोई तार वाली चाशनी नहीं होती है। और उसी कढ़ाई में हम गैस चालू है उसमें डाल देंगे बूंदी और अच्छे से हिला लेंगे, मिला लेंगे अच्छे से। अच्छी तरीके से मिलाकर इस पर मैं प्लेट ढकूंगी और लो फ्लेम कर दूंगी। लो फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे तीन से चार मिनट। मेरे बूंदी में थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, इसलिए मैं प्लेट ढककर पका रही हूँ। अगर आपके बूंदी में दो कप पानी डालोगे तो बिल्कुल प्लेट मत ढकिए, डायरेक्ट खुले में पकाइए आप। काफ़ी सॉफ्ट हो गई है हमारी बूंदी। अगर आप दो कप पानी डालोगे, इसे बिल्कुल ढककर मत पकाइए, इसे ऐसे ही पका सकते हैं आप। सॉफ्ट हो जाएगी और जूसी लगेगी। मैं यहाँ पर थोड़ा पानी भी कम डाली हूँ और शक्कर भी कम रखी हूँ। आप दो कप बेसन के लिए डेढ़ कप शक्कर और दो कप पानी का इस्तेमाल करिए। इसे मैं अच्छे से मिलाकर फ्लेम बंद कर देती हूँ और इसे हम नीचे उतार दिए हैं। अब इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। हल्का सा गुनगुना रहेगा तो हम इसके बना लेंगे लड्डू। इसे पूरी तरीके से ठंडा नहीं होने देंगे। एक बार हाथ लगाकर चेक करिए। आप अगर हाथ लगा सकते हो, लड्डू बना सकते हो, इतना ही गुनगुना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं रखना है और ज़्यादा नहीं ठंडा रखना है। गुनगुना गर्म रहेगा तो हम इसके लड्डूस बनाएंगे। मीडियम साइज़ के लड्डू बना रही हूँ मैं, ज़्यादा बड़े नहीं और ज़्यादा छोटे नहीं। देख रहे हैं ना आप फ्रेंड्स, कितना आसान है बूंदी के लड्डूस बनाना। और इसमें मैं डाली हूँ मगज के बीज, कलिंगड़ के बीज डाली हूँ मैं, थोड़े से ज़्यादा डाली हूँ, मेरे बच्चों को पसंद है इसलिए मैं इसमें थोड़े से ज़्यादा कलिंगड़ के बीज डाली हूँ। आपके पास है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। और इसी तरीके से मैं सारे लड्डूस बनाई हूँ। इसे देखकर कोई नहीं कहेगा कि ये घर में बनाए हुए लड्डू है, सभी को लगेगा कि ये शॉप से ख़रीदे हुए लड्डू हैं। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसे एक बार आप घर में ट्राई ज़रूर करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.